नमस्कार आप देख रहे हैं जनभावना टाइमस आपके साथ मैं हूँ अंकिता गुजरात के सूरत में चोरी का एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर यकीन करना मुश्किल होगा गुजरात के साथ ही देश के कई राज्यों में आयल कंपनी के पाइपलाइन में छेट कर आयल चोरी करने वाले आयल माफिया संदीब गुपता को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है संदीब पर 400 करोड रुपे की आयल चोरी करने का आरोप है सूरत की क्राइम रांच ने ओईल माफिया को कोलकाता से पकड़ा है पुलिस को उमीद है कि संदीब गुपता की गिरफतारी से इस मामले में शामिल अन्य लोगों के बारे में भी जानकारी मिल सकती है पुलिस के मताबिक आयल चोरी का मास्टर माइंड संदीब गुपता ही है इसके खलाफ राजस्थान, हर्याना, गुजरात और पश्चिम मंगाल में 20 से जादा मामले दर्श है तो वहीं बिहार सहित कई अन्य राज्चों में भी ओईल चोरी के आपराधिक मामले दर्श किये गए है सूरत पुलिस ने संदीब गुपता के खलाव गिरफतारी वरन जारी किया था शातिर अपराधी गुजरात और राजस्थान के मामलों में अंतरिम जमानत के बाद से फरार था लेकिन अब सूरत पुलिस के हाथ एक बड़ी सफलता लगी है और शातिर अपराधी पुलिस के हद्ते चह चुका है इस काले कारुबार की शुरुवास संदीप ने दक्षिन गुजरात में फ़रनेश ओईल खरीदने के साथ की थी और यही से वो ओईल चोरी करने वाले लोगों के संपर्क में आया संदीप ने एक मोट्स ओपरेंटी तयार किया और इसके तहट वो इंडियन ओईल और ONGC की पाइपलाइन के आसपास की फैक्टरी या शेट किराय पर लिया करता था इसके बाद यह लोग पाइपलाइन में छेट करके तीन से चार टैंकर ओईल चुरा लिया करते थे गुजरात ATS ने संदीप गुपता के खलाफ गुच की टोक कानून के तहट मामला दर्श किया था जिसमें वो फरार चल रहा था संदीप के गिरफतारी के बाद गुजरात पुलिस को मामले से जुड़ी कई और जानकारिया हाथ लग सकती है इस खबर पर आपकी क्या राय है जरूर बताईए जुड़े रहिए जनभाफना टाइम्स के साथ नमसकार